केंद्री मंत्री स्मिती रानी करनाटका पहुँची और करनाटका पहुँचते उन्होंने अपने चिर परिचित अंदाज में जैसे वो लगातार जूट बोलना शुरू कर दिया है लेकिन करनाटका पहुँचने पर आपसे सवाल बड़े तीखे और बड़े वाजिब है सवाल आपसे ये है कि अपनी 40 परसन कमिशन की सरकार पर क्या बोलिएगा आज अखबारों में पूरा पूरा रेट कार्ट छपा है आपकी सरकार का जिसमें मुख्यमंत्री से लेकर पुलीस के सिपाही तक भरती में कितना पैसा लिया जाता है कितना कमिशन है उस पर मुझ कब खोलिएगा आप चुपी कब तोड़िएगा जो करनाटिका में आपकी सरकार में भष्टा चार का आतंक मचा रखा है जो करनाटिका में विरोजगारी का आतंक मचा रखा है जो करनाटिका में भाजपा की 40% सरकार में महिगाई का आतंक मचा रखा है उन विश्यों पर आप कब बोलिएगा और कब तक आप मुद्दों से भटकाने का प्रयास करीगा ये इस देश का दुर्भाग है कि इस देश की महिला बालविकास मंतरी चलतर मंतर पर बैठी हुई बेटियों के पक्ष में एक शब नहीं बोलती है और गला तब भारती है, मूँ तब खोलती है जब राहूल गांधी या गांधी परिवार के खिलाब कुछ बोलना होता है आप लाग कोशिशे कर लीजे समिती जी, करनाटक ने मन बना लिया है आपकी 40% कमिशन खोरी सरकार को करनाटक निकाल बाहर करेगा और कॉंग्रस को विजई बनाएगा लेकिन आप पर तरस आता है कि आपकी राज़नीती और आपका वजूद सर्फ गांधी परिवार के खिलाफ बोलने पर है पर मुद्दों से हम आपको भटकाने नहीं देंगे ये चुनाओ 40% कमिशन खोरी पर अपनी चुप्पी तोड़िये महंगाई, बेरोजगारी, प्रष्टाचार के आतंग पर आपको बोलना ही पड़ेगा आपके लगातार जो जूट है उनका परदाफास हो चुका है यहाँ पर आकर करनाटिका की बाद कीजिए पेश है न्यूस बाकेट हिंदी मासिक पत्र का पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से अमारे न्यूस बाकेट की मैगजीन में अमारी इमैगजीन को मुफ्ट में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर इसके अलावा रोज की ताजा खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चानल को तुरन सब्सक्राइब करें